Hey guys, this is Rohit Bhakat and welcome back to my channel Mobile Talk तो guys, पहले तो सभी को thank you बोलना चाहूँगा क्योंकि मेरे चैनल पे finally complete हो चुका है 20k subscriber बस आप लोग का प्यार and support के बज़े से तो guys, आज की बीडियोगा हम करेंगे Realme Narzo 10 Mobile का camera test and camera review और आपको दिखाएंगे इस price segment पे यानि 12,000 की price में Realme आपको कैसा camera प्रोबाइट कर रहा है तो चलिए आज का वीडियोज बिना time कबाए, शुरू करते हैं तो guys, वीडियोज शुरू करने से पहले में और एक बात बताना चाहते हो इस Narzo 10 के उपन में बहुत सारा वीडियोज पहले भी बना चुका हो लाइक, गेमिंग टेस्ट, फीचर्स वीडियोज, अन्बॉक्सिंग, हैंडस ओन वीडियोज तो उन सभी वीडियोज का लिंक आपको description पर मिल दागा अगर time हो, तो वीडियोज भी check out कर लेना पहले ये वीडियोज फूल देख लेना, उसके बाद आप जड़ू check out करना तो आज जो camera test के बारे में बात करेंगे तो पहले आपको camera features, यानि camera देखाते हैं यहाँ पर जो camera आपको provide किया जा रहा है तो पीछे की तरफ अगर देखते हो, तो vertical design पर आपको quiet camera पो provide किया जा रहा है जो कि realme के आपको PBS phone पे मिल जुका है, like 5A, 5S पे तो उसी design के साथ आपको यहाँ पर quiet camera setup मिलेगा जहाँ पर main camera आपको मिल जागा 48MP का, secondary camera आपको provide किया आपको 8MP का फोर wide angle and third camera आपको मिलेगा 2MP for depth sensing, fourth camera मिलेगा 2MP for macro lens तो quiet camera पीछे की तरफ मिलता है and camera की ठिक side map आपको मिल जागा flash light बात करते हैं, font camera के बारे में तो यहाँ पर आपको मिल जागा 16MP का font camera जो कि आपको notch के अंदर देखने को मिलेगा तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस phone की camera interface के बारे में तो guys camera interface आपको कुछ इस type देखने को मिलेगा जहाँ पर आपको बहुत सारा suit mood मिल जागा तो पहले जो आपको मिलेगा night mood तो यहाँ पर dedicated night mood पोवाइट किया जा रहा है इसके अलावी यहाँ पर मिल जागा videos mood तो videos mood पे भी आप अल्टावाइट शॉट्स और जूमिंग करके शॉट्र ले सकतो और guys अगर आप देखते हो यहाँ पर settings के अंदर video regulation तो यहाँ पर आप videos recording कर शकतो 1080p और 720p और दोनो वीडियोस 30fps पर आप record कर सकतो तो यहाँ पर आपको 4K supported नहीं मिलेगा बात करते हैं पर photos mood के बारे में तो यहाँ पर photos mood पे आप 10x ते जूमिंग कर सकते हैं अल्टावाइट shots भी ले सकते हैं और इसके अलावी यहाँ पर कुछ नया features आपको include किया गए जैसे कि आपको मिलेगा chroma boost तो यह features सायथ realme के पहले phone पर आपको मिल चुका है लेकिन यहाँ पर भी आपको नार्जो स्रीज पर मिल लाए इसका भी हाँ पर मिल जाएगा AI scene detection mood, auto HDR का supported back and front camera पर इसका भी हाँ पर मिल जाएगा shooting mood, ported mood, 48 मापिसल का आपको dedicated mood मिल जाएगा and यहाँ पर मिल जाएगा mood तो mode के अंदर आपको मिल जाएगा time slap mood, ultra macro mood, slow motion mood, expert mood and panorama mood तो guys पहले हम बात कर लेते हैं इस phone की daylight outdoor source के बारे में तो guys अगर आप outdoor कोई भी daylight source लेते हो तो कुछ इस type आपको picture quality मिलेगा तो picture का detailing है काफी अच्छा provide किया जाएगा and यहाँ पर एक नया features आपको provide किया जाएगा chroma boost तो इस features को अगर up on करके picture click करते हो तो picture के जो color है और भी vibrate होगा and picture का जो output मिलेगा आपको बहुत ही colorful मिल जाएगा और यहाँ पर picture का detailing भी आपको काफी अच्छा provide किया जाएगा बात के sharpness and dynamic range के बाड़े में तो वो भी आपको overall काफी अच्छा ही provide किया जाएगा इस price segment की phone पे और guys यहाँ पर आपको 48 मिल पिसल का एक dedicated mode provide किया जा रहा है अगर आप चातो एक high definition photos क्लिक करना तो आप इस mood से click कर सकते हैं लेकिन guys यहाँ पर आप full frame पे pictures नहीं click कर सकते हो आपको frame size रखना पड़ेगा 4 is to 3 तो अगर आप picture देखते हो normal picture quality and 48 मिल पिक्चर का अंतर तो picture आपको काफी semi provide किया जाएगा बस आपको detailing का अंतर यहाँ पर मिलेगा otherwise color, sharpness, dynamic range आपको semi provide किया जाएगा तो यहाँ पर जो picture quality आपको मिलता है तो regulations भी काफी अंतर मिलेगा normal photos mood and 48 में आप पिक्सल का तो यहाँ पर आपको details पे दिखाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो normal photos मैंने click कर चुका हूँ उसका picture size और picture definition देख सकते हो 4000 by 1800 pixel और यहाँ पर picture size आप देख सकते हो 2.6 MB का और गाइस वही photos मैंने 48 में पिक्सल मूट पे click कर चुका हूँ तो यहाँ पर देख सकते हो picture का जो size 11.4 MB हो चुका है and definition देख जाए तो 8000 by 6000 pixel काफी अच्छा photos and काफी अच्छा detailing के साथ 48 में आपिसल कैमरा का आपको output दिया जाएगा और गाइस इस phone पे आपको सभी phone की तरह AI screen detection, auto HDR mode and coma boost जैसा option पोबाइट किया जाएगा अब बात कर लेते हैं guys zooming के बारे में तो guys यहाँ पर आपको 10x तक zooming मिल जाएगा लेकिन guys अगर आप 2x and 5x तक photos क्लिक करते हो zooming से तो वो photos आपको काफी clarity के साथ पोबाइट किया जाएगा लेकिन अगर आप 10x zooming करके कोई भी photos क्लिक करते हो तो वहाँ पर जो आपको photos पोबाइट किया जाएगा वो एकदम बेकार्स है यानि कोई काम का नहीं यानि आप 10x zooming करके कोई भी photos क्लिक करते हो तो वहाँ पर जो picture का quality है एकदम फालत हो आपको पोबाइट किया जाएगा देख लीजिए तो यह रहा नॉर्मल फॉटोस एड़ यह रहा अल्टरवाइड मूड पर तो मैं ने बहुत सरा सैंपल क्लिक कर चुका हूँ तो आप सैंपल एक-एक करके देखिए तो फॉटोस का क्यूलिटी आप देख सकते हो नॉर्मल फॉटोस क्यूलिटी एड़ बबाइट किया जाए यानि detailing फुड़ा आपको लो पुबाइट किया जाएगा otherwise color photos का sharpness अच्छा ही है dynamic range पे फोड़ा आपको यहाँ पर कमी देखने को मिलेगा तो आपको details पर देखा आते है नॉर्मल photos quality and जो अल्टर-wide पर फोटोस क्लिक करते हो तो उन फोटोस पर आपको क्या डिफरेंट मिलेगा तो यहां पर देख सकते हो मैंने जो नॉर्मल फोटोस क्लिक कर चुका हूँ तो यहां पर जो फोटोस का साइज है तीन एमबी के आसपास और डेमिनेशन देख सकते हो 4000 x 1800 पिक्सेल और वही फोटोस मैंने अल्टरावाइड मोड अन करके लिया तो यहां पर गाईस देख सकते हो डेमिनेशन 3260 x 1472 लेकिन यहां पर पिक्चर साइज आप देख सकते हो 1.7 और अपेचर भी यहां पर आपको ज सब्सक्राइब करके देख लिए तो काफी अच्छा पिक्चर कॉलिटी पोटेट शॉट्स में आपको मिल जाएगा सब्सक्राइब की जो डीटेलिंग है वो भी काफी अच्छा पोटेट के जागा जाएगा अपडेट के बाद यह एच्छा पिक्चर कॉलिटी मिल जाएगा बात करते हो फॉंट कैमरा की पोटेट मूट के बारे तो गाईज यहाँ पर देख सकते हो मैंने बहुत साला सेलपी भी लेगे चुका हूँ तो काफी अच्छा सेलपी यहाँ पर पोटेट किया जा रहे है इसके अलावे आप ब्लैक और वाइट पोटेट शॉट्स ले सकत बात करते हैं गाईज यहाँ पर अब माक्रो लेंस के बारे में तो गाईज पिक्सल का माक्रो लेंस यहाँ पर यूज किया गया है तो यहाँ पर मैंने बहुत सारा सॉट्स लेया है पहले आप सेंपल देखिए तो सेंपल पर आप देख सकते हो पिक्चर क्या जाएगा माक तो गैस, मैं बता दू, अगर आप थोड़ा low light पे pictures click करते हैं, या माइक्ड लेंच पे shorts लेते हो, तो noise आने का 100% chances रहता है, otherwise fully daylight shorts लेते हो, माइक्ड लेंच पे, तो काफी अच्छा picture quality मिलेगा, subject की detailing काफी अच्छा मिलेगा, picture का जो color है वो भी आपको काफी अच्छा provide किया जाएगा तो micro lens overall मुझे बहुत ही अच्छा लगा इस price segment की phone पे आप बात कर लेते हैं guys night mood के बारे में तो guys night mood हाँ इस price segment पे आपको जो night mood provide किया जा रहा है तो night mood काफी अच्छा है अगर guys आप लेते हो fully low light पे picture click तो यहाँ पर थोड़ा noise आने का 100% chances रहता है अगर आप लेते हो flash on करके तो आपको सायद fully noise free यहाँ पर picture quality provide किया जाएगा and guys मैंने एक slow motion पे night mood shots ले चुका हो आप देख सकते हो मैं fully sound के तरफ मैंने एक pictures याँ वीडियो क्लिक कर चुका हो तो आपको सायद videos अगर आप क्लिक करते हो night mood पे तो वहाँ पर थोड़ा noise जरूर मिलेगा तो guys यही था overall picture shots अब बात करते हो वीडियो के बारे में और यहाँ पर आपको 4K का support नहीं मिलेगा और नहीं मिलेगा EIS का support याने electronic image stabilization वो भी आपको यहाँ पर नहीं पोवाइट किया जा रहा है तो आप अगर आप normal photos क्लिक करते हो normal videos क्लिक करते हो तो आपको electronic image stabilization यहाँ पोवाइट किया जागा और यह जो वीडियो का quality है 1080p 30fps पे तो आप यहाँ पर वीडियो इस्टेकल देख सकते हो कुछ खास आपको वीडियो इस्टेकल यहाँ पर नहीं पोवाइट किया जाएगा और गाइस यह जो वीडियो आप देख रहे हो यहाँ पर कोई भी external mic नहीं लगाएगा है यहाँ पर जो inbuilt mic है उसी से recording हो रहा है यानि electronic image stabilization तो यहाँ पर सपोटेट नहीं मिलेगा तो आपको थोड़ा वीडियो से की वीडियो में जाएगा तो गाइस यही ता कुछ वीडियो स्कॉलिटी तो वीडियो स्कॉलिटी खुब जादा अच्छा नहीं लगा अब भार ओल ठीक है प्राइस सिग्मेंट की फोन पर और गाइस यहाँ पर अब बात कर लेते हैं स्लो मोसन मूड के बारे में तो यहाँ पर गाइस व्लो मोसन मूड आपको जो पोबैट किया जा रहा है साइध आपको 128 पे आप स्लो मोसन रेकॉर्डिंग कर शक्तू तो स् स्लो मोसन मुझे यहाँ पर कुछ खास नहीं लगा इस प्राइस सिग्मेंट पर और भी कंपनी पर इससे अच्छा आपको स्लो मोसन पोबैट किया जा रहा है यहां मिल जाएगा तो रियल मी को भी स्लो मोसन के ओपर थोड़ा इंप्रूब करना चाहिए साइध अपडेट म में डिल मी कर दे तो यहां पर आपको अच्छा काशा स्लो मोड मिल जाएगा बात करते हैं टाइम स्लाप मुट के बारे में तो तो पहले आप सैंपल देख लिजिए तो guys time slap mode कापी अच्छा है कापी stable videos यहांपर पोवाइट किया जाएगा तो overall time slap mode का जो videos quality है वह आपको कापी अच्छा ही पोवाइट किया जाएगा तो guys यहीता overall realme narzo TNA का camera review and camera test तो बहुत सरा आप samples देख लीजिए तो आप comment करके जरूर बताना कि आपको videos कैसा लगा अगर guys आपको videos useful लगा अगर अच्छा लगा तो please like करना अपनी friend के साथ, दोस के साथ videos जरूर share करना और guys अगर आपको इस phone के बारे में और भी कुछ जानना है या पूछना है तो आप इस video के नीचे जाके comment करके जरूर बताना, मैं आपको directly answer दे दूँगा और guys आप मुझे Instagram पर follow कर सकते हैं यहाँ पर मिल जागा मेरा Instagram का ID description पर भी मिल जागा, जाओ जाके अभी मुझे follow करो, जहाँ पर guys हम करते हैं बहुत सरा बात है, तो guys आज का छोटा सा सांदर वीडियोज एहीं पर खतम करते हैं फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ तब तक लिए गुडबाई, जाइहिंग, बंदमात्रम